नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे त्यौहार की जो भारतीय संस्कृति का एक खूबसूरत हिस्सा है। दिवाली यानी दीपावली भारत का सबसे बड़ा और पवित्र त्योहारों में से एक है। ये त्यौहार प्रकाश का त्यौहार है जो अंधकार पर प्रकाश का और बुराई पर अच्छाई का प्रतीक है। हिंदू धर्म के अनुसार दिवाली का संबंध श्री राम के वनवास से है। कहा जाता है कि जब श्री राम, माता सीता और भाई लक्ष्मण चौदह साल के वनवास के बाद अयोध्या वापस आए तो अयोध्या के लोगों ने उनका स्वागत करने के लिए पूरे नगर में दिए जलाए और पूरे नगर को दियों से रोशन कर दिया। दिवाली के दिन लोग लक्ष्मी माता की पूजा भी करते हैं। लक्ष्मी धन और समृद्धि की देवी है और ऐसा माना जाता है कि दिवाली की रात को वो पृथ्वी पर आती है और जो भी उनका श्रद्धा के साथ पूजा करता है उसके घर में समृद्धि लाती है। दिवाली सिर्फ एक दिन का त्यौहार नहीं है, ये पाँच दिन का पर्व है। पहले दिन धनतेरस होता है, फिर फिर नरक चतुर्दशी होती है, उसके बाद मुख्य दिन दिवाली और फिर गोवर्धन पूजा और अंतिम दिन भाई दूज होता है। हर दिन का अपना एक अलग अलग महत्व है। दिवाली हमें ये याद दिलाती है कि हमें अपनी ज़िंदगी में भी अंधकार को दूर करके अच्छाई और प्रकाश को अपनाना चाहिए। ये त्यौहार हमें मानवता, प्रेम और दया का संदेश देता है। तो इस दिवाली हम सब ये मिलकर प्रतिज्ञा करेंगे कि हम अपने जीवन में अच्छाई को बढ़ावा देंगे और दूसरों के जीवन में भी खुशियाँ और रोशनी भरने की कोशिश करेंगे। आपको और आपके परिवार को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं।